हेलो दोस्तों, मैं रोहन स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल Learner's Fellow पे। आ, बीच में काफ़ी गैप हो गया, उसके बाद ये वीडियो आ रहा है। बीच में कुछ व्यस्तता के कारण कुछ वीडियोस नहीं आ पा रहे थे। चलिए, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपका DRDO DRDO TRANSLATOR जो होने वाला है, ठीक है, डीआरडीओ का जो TRANSLATOR का एग्ज़ाम होने वाला है आपका, ये आपका होने वाला है फिफ्टींथ ऑफ मार्च। कब होने वाला है? फिफ्टींथ ऑफ मार्च। तो जो लोग भी अभी तक अगर नहीं कर पाए हैं इसका ADMIT CARD DOWNLOAD, तो वो जल्द से जल्द D R D O dot G O V dot in पे जाके अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर लेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं आगे कि आपको डीआरडीओ का पेपर देना है, इसमें पैटर्न क्या है, तो देखिए मैं बता दे रहा हूँ आपको। इसमें आपका 40 मार्क्स का इंग्लिश है, ठीक है, 40 मार्क्स का आपका हिंदी है, general English general Hindi. Total 80 question हो गए। इसके लिए आपको मिलेंगे 60 मिनट, है ना, यानी एक घंटे में 80 क्वेश्चन करने हैं 80 मार्क्स के, ठीक है। बात करें इसमें निगेटिव है कि नहीं, तो इसके लिए इसमें कोई भी निगेटिव नहीं है, नो निगेटिव, है ना, इसमें आपका कोई भी निगेटिव नहीं है। काफ़ी साथी के क्वेश्चन आ रहे थे whatsapp group पे कि हमारा जो Learner's Fellow का whatsapp group है उसमें आ रहे थे क्वेश्चन कि आ, इसका जो है पैटर्न मतलब क्या है, निगेटिव से रिलेटेड है कि नहीं है, या इसका MOCK TEST वगैरह कहाँ है नहीं है। तो देखिए MOCK TEST कभी ऐसे अवेलेबल मुझे अभी तक नहीं मिल पाया, ठीक है, टेक्स्ट बुक ऐप वगैरह पे भी नहीं है। तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, SSC JHT का, एसएससी का जो जेएचटी एग्जाम हुआ था उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा के आप प्रैक्टिस कुछ कर सकते हैं, सेम उसी तरीके का पैटर्न है। और नहीं तो एक उपाय और मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में ताकि आपको कुछ हेल्प मिल सके, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या करना है आपको कि गूगल पे आ जाना है अपने, कहाँ से वो टेस्ट आपको फ्री MOCK TEST मिल जाएगा, मैं उसके बारे में बात करने आया हूँ ताकि आपको वहाँ पे ये हेल्प हो सके, ठीक है। चलिए देखिए आपको सबसे पहले ये गूगल पे आ जाना है। गूगल में टाइप करना है, आपको टाइप करना है D R D O dot G O V dot I N, ठीक है। ये करके आपको ओके कर देना है, आपका ये खुल जाएगा। और ये पहला जो आएगा आपका, है ना, ये पहला वाला, ये, ठीक है, ये वाला, इसको आप ओके कर देंगे, ठीक है। चलिए इसको ओके करते हैं, आगे बढ़ेंगे। देखिए तो ये जो है आपका, ये आपका रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन का ऑफिशियल वेबसाइट आपका ये ओपन हो गया, ठीक है। इसमें हम नीचे स्क्रॉल करेंगे, देखिए खुल गया, ओपन हो गया, ओके। ये जो है आपका ओपन हो चुका है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ, ठीक है, नीचे आएंगे। इसमें देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको एक, ये मैं दिखा दूं, ये कैरियर का ऑप्शन का है, ठीक है। नीचे आने के बाद तो इस पे हम क्लिक कर देंगे। चलिए देखिए करियर के ऑप्शन पर क्लिक किया हमने, फिर आगे बढ़िए। इसमें नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल करने के बाद ये पेज खुलेगा करियर वाला। इसमें देखिए यहाँ पे आपको है अदर रिक्रूटमेंट, इस पर हमें क्लिक करना है। ध्यान से वीडियो को देखते जाइएगा। इस पर हमने क्लिक कर दिया। आगे बढ़ते हैं। फिर आपका है ये सेप्टम एडवर्टीजमेंट, यही है आपका इस बार का जो जेटीओ का जो है एडवर्टीजमेंट जो निकला था यही है, ठीक है। इस पर हमें ये करना है, क्लिक कर देना है। सॉरी, ये पेज खुल गया। इसमें आगे बढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे आपका दो है, ठीक है, ये दो एडवर्टीजमेंट है। इसमें से हमारा कौन है, तो ये नीचे वाला है, कौन सा बता दे रहा हूँ, ये वाला septem ten A and A है ना। इस पर हमें क्लिक करना है, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे नीचे वाले पे। आगे बढ़ेंगे, इसमें देखिए अब स्क्रॉल करते जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा इसका ADMIT CARD अगर DOWNLOAD करना है आपको तो ये देखिए ये ऑप्शन है, click here to view down download admit card for CBT tier one. यहाँ से आप अपना ADMIT CARD DOWNLOAD कर लीजिएगा, ठीक। और हमें MOCK TEST लगाना है, चूंकि प्रैक्टिस करनी है किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, तो इसी के ऊपर जस्ट देखिए आप यहाँ पे आ, ये देखिए आप ये ये वाला पहला जो है, click here for mock test for computer based test CBT tier one, इस पर हमें क्लिक कर देना है। चलिए हम क्लिक करते हैं इस पर, फिर येस पे क्लिक करिए, ये आपका ओपन हो गया, ठीक है। देखिए डीआरडीओ का, इस पर स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे आप। इसमें आपको डिटेल्स हैं, कुछ भरना नहीं है, पहले से फिल है ये, चूंकि ये MOCK TEST है। इसमें सबमिट पर क्लिक कर दीजिए आप, ओके। देखिए इस तरह का ओपन होगा, फिर कंफर्म कर दीजिएगा, ओके कर दीजिएगा। इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिए। देखिए इंस्ट्रक्शन जो है आपका ये पहले हिंदी में है और इसके बाद जो इंस्ट्रक्शंस हैं ये नीचे में आएंगे, आप ऐसे स्क्रॉल करते हुए, ठीक है। तो इंग्लिश में भी है। यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ एक चीज़, देखिए ये जूम करके दिखा दे रहा हूँ, ये देखिए तीन शिफ्ट में एग्जाम हो रहे हैं। शिफ्ट वन आपका साढ़े नौ से साढ़े दस है, शिफ्ट टू है साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक है, शिफ्ट थ्री चार बजे से पाँच बजे तक है शाम में, तीन शिफ्ट है, ठीक है। ये एग्जाम है आपका फिफ्टींथ मार्च को है एग्जाम आपका, कब है, फिफ्टींथ मार्च 2023 को एग्जाम है DRDO TRANSLATOR का। इसमें देखने वाली बात यहाँ पे ये है, यहाँ पे देखिए आपको प्रूफ भी मिल जाएगा नेगेटिव का। क्या कह रहा है, each question will carry equal mark, that is mark for every correct answer one, यानी एक क्वेश्चन होगा और एक मार्क्स का वो होगा, एक मार्क का एक क्वेश्चन होगा, एक नंबर एक क्वेश्चन, ठीक है, एक अंक के। सेकेंड पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा, there will be There will be no negative for incorrect answer clearly mention कर दिया गया है कि कोई भी गलत उत्तर पे नंबर आपके नहीं काटे जाएँगे मतलब कोई निगेटिव नहीं है, ठीक है। और जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, जो भी है आप इसको पढ़ लीजिएगा अच्छे से क्या क्या ले जाना है, ये देखिए पासपोर्ट साइज, ये सब, ये सारे इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से, इसमें समय हम लोग बर्बाद नहीं करेंगे। फिर ऐसे नीचे आएंगे तो देखिए I have read the instructions पे क्लिक कर दीजिएगा आप। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक MOCK TEST छोटा सा खुलेगा, ये मेन नहीं है देखिए, क्योंकि यहाँ पे क्या कह रहा है ये देखिए सैंपल सब्जेक्ट है, please click on the preview submit button to move the to the main examination. ये आपको चार पांच क्वेश्चन के बाद आपका मेन एग्जाम के लिए ओपन होगा। पहले इन चार क्वेश्चंस को आप देख लेंगे, ऐसे ही कुछ भी क्लिक करके देख लेंगे। देखिए जैसे ये चार ऑप्शन है, मैंने एक इस पर क्लिक कर दिया सी पे, और देखिए नीचे क्या क्या ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पे प्रीवियस क्वेश्चन, जैसे अगले क्वेश्चन पे रहेंगे, पीछे जाना है तो प्रीवियस क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे, अगले क्वेश्चन पे जाना है तो जैसे आपको टिक लगा लिया, आपने टिक लगाने के बाद आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका अगला क्वेश्चन आ जाता है। प्रीवियस वाले पे टिक अगर करेंगे आप, देखिए यहाँ पे प्रीवियस वाले पे अगर आप टिक करेंगे तो पिछला वाला क्वेश्चन फिर से क्वेश्चन नंबर वन आ गया, ठीक। एग्जाम की बात बता रहा हूँ, ऐसे ही आपको देखने को मिलेगा। टैग, टैग बटन से क्या होता है, जैसे टैग पे हमने क्लिक कर दिया तो ये क्वेश्चन देखिए, टैग पे अगर नहीं क्लिक कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन ग्रीन दिख रहा है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ग्रीन दिख रहा है। लेकिन टैग का मतलब होता है कि उसको हम बाद में चाहते हैं कि व्यू करें, यानी कि एक तरीके से टिक लगा के हमने रख लिया है ताकि बाद में हम रिवीजन करते समय उस पर कुछ चेंज कर सकें, तो हम टैग पे क्लिक करते हैं। टैग पे क्लिक करते ही आपका ये क्वेश्चन येलो हो जाएगा, तो आपका ध्यान इस पे जाएगा कि हमें इसको रिव्यू करना है, देखना है। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट पे क्लिक करिए, फिर कुछ टिक लगाइए, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करिए, जो भी आपका आंसर हो, फिर टिक लगाइए, फिर ऐसे बढ़ते जाइए, है ना। तो देखिए यहाँ पे आपका जो टैग जिसमें आपने लगाया था ये इस कलर का आ गया, तो आपको इस पर डायरेक्ट अगर क्लिक करेंगे क्वेश्चन नंबर वन पे तो वन पे चले जाएंगे, डी टैग कर लीजिएगा, उसको आप फिर से रिव्यू कर सकते हैं, ठीक है। मिटाना है, जैसे मान लीजिए हमने सी ऑप्शन टिक लगा लिया, हमको चाहते हैं कि कोई ऑप्शन नहीं हो, इसमें हम कुछ नहीं करना चाह रहे हैं, तो इरेज कर देंगे तो इसका रिस्पॉन्स खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये शुरुआत के पांच क्वेश्चन है, इसके बाद आपको प्रीव्यू यहाँ पे है, देखिए आप प्रीव्यू सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका ये मेन एग्जाम की तरफ ले जाएगा आपको, ठीक है। ये देखिए क्या कह रहा है, you have eight minute to answer three questions, zero tagged, still you want to do proceed with submit, yes, हम आगे बढ़ना चाह रहे हैं भाई मेन एग्जाम की तरफ। देखिए रिजल्ट है, thank you for choosing online examination. इस तरीके से आपका ये प्री जो MOCK TEST है, प्रैक्टिस सेट, वो आएगा। इसके बाद क्या है, देखिए get ready to start the exam, अब जो है मेन एग्जाम आपका स्टार्ट होगा, ठीक है। इस पर गेट रेडी वाले पे क्लिक कर देना है आपको, ये आपका क्वेश्चन शुरू हो जाएगा। देखिए तीस मिनट का टाइमर चल रहा है यहाँ पे, लेकिन एग्जाम में आपका कितने देर का होगा, वन आवर का यही चीज रहेगा। ये तो प्रैक्टिस करने के लिए दिया गया है ना। ये टाइम देखिए घट रहा है ना यहाँ पे, ये देखिए ध्यान से, ये जो है, ये टाइम देखिए कैसे घट रहा है, देख रहे हैं, इस तरीके से टाइमर आपका चलते रहेगा। जो लोग दे चुके हैं पेपर उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं, ये चीज़ वो समझ रहे हैं। मेनली ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि जो बिगिनर है, जो हमारे साथी, जो भाई बहन जो नए हैं, एग्जाम पहली बार एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा। ठीक है, तो वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो, क्योंकि TRANSLATOR एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन इस पर आती है। ठीक है, आगे बात करते हैं। जैसे देखिए इसमें मैथ्स का क्वेश्चन अभी दे दिया है, लेकिन आपको मैथ्स का क्वेश्चन नहीं रहेगा, क्या रहेगा, जनरल इंग्लिश और हिंदी रहेगा। ये एक MOCK TEST है, इसी तरीके से आपको इसमें प्रैक्टिस करनी है। टिक लगाया, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन किया, फिर कुछ टिक लगाया, जो भी आंसर समझ में आया नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक क्लिक किया, फिर कुछ टिक लगाया, फिर आगे बढ़ा, है ना। अच्छा, जिस क्वेश्चन पर डायरेक्ट आप जाना चाह रहे हैं, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर 22 पे मुझे जाना है, तो सीधा हम 22 पे क्लिक करेंगे, हम 22 पे चले जाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 22 आ गया यहाँ पे, 22। ठीक है, इस तरीके से हम टेस्ट लगाते हैं और जब सारा टेस्ट खत्म हो जाएगा तो यहाँ पे क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना होता है, या खुद अपने आप सबमिट ले लेगा। देखिए अभी क्या लिख रहा है कि sorry you are not allowed to submit now, please wait 20 minutes forty six second to submit your exam. यानी कि अभी टाइम बचा है, वो अपने आप सबमिट ले लेगा। एग्जाम आपका एक घंटे का है, एक घंटे होते ही वो खुद ब खुद सबमिट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा कि इसको कैसे MOCK TEST लगाना है और कैसे एग्जाम के लिए एक बार हम देख सकते हैं किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं और कैसे कैसे हम क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, प्रीवियस क्वेश्चन पे जाते हैं, टैग करते हैं। ये आपको एक इससे आइडिया लग गया होगा। सवालों की बात करें तो जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी है। ठीक है, आप ग्रामर के सारे चैप्टर पढ़ जाइए, हिंदी और इंग्लिश दोनों के, ठीक है, उसी से सवाल रहेंगे। ये कुछ चैप्टर छोड़िएगा मत कि हाँ ये सिलेबस में नहीं है चाहे ऐसा है। कुछ सिलेबस सर्कुलेट हो रहे हैं डीआरडीओ के नाम से, लेकिन वो एक्चुअल में डीआरडीओ ने इशू नहीं किया है, ऑफिशियल वेबसाइट पे ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उसमें जो दिया है वो आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए हर एक चैप्टर को आप पढ़िए, अच्छे से तैयारी करिए। कोई दिक्कत आए तो वीडियो के नीचे अभी कमेंट कर दीजिएगा, कुछ पूछना है। और आपको बता दूं कि हमारा whatsapp group है Learners Fellow के नाम से, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप भी है, उसका भी लिंक दे दूंगा, वहां से आप ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे। और अभी फ्री क्लासेज जो चल रही थी SSC JHT 2023 के लिए, है ना, JHT 2023 के लिए, वो अभी आपका फिर से होली के बाद, चूँकि सब आ, साथी भी हमारे व्यस्त हैं, और तो आप होली के बाद वो फिर से कंटिन्यू होगा। प्लेलिस्ट बना हुआ है SSC JHT 2022 के नाम से, आप वहां जाके उसको देख सकते हैं। ठीक है, और भी कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप वाले नंबर पर कॉल कर सकते हैं, बहुत अर्जेंट हो तो। और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। जो भी दिक्कत है आप पूछिएगा, वहाँ जो सेलेक्टेड हैं या जो तैयारी कर रहे हैं सब लोग आपकी रिप्लाई करते हैं। ठीक है, चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और जल्द ही मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। ठीक है, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। यूं ही चैनल पे बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। चलिए, आप लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।